तो यह दो लाइन पूरे चाप्टर में होंगी तो इसे दियो इनको दिमाग पर रखेंगे सब कुछ इसी के आसपस भूमेंगे राइजिंग पॉपुलेशन ऑफ डेलपिंग कंट्रीज और अफ्लुएंट कजब कंजम्शन और प्रॉडक्शन स्टैंडर्ड्स हास पुट हुज स्ट्रेस ऑन दी एन्वार्मेंट के पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है क्यों बढ़ती जा रही है मनी रीसोर्स रूत कम एक्स्तिन ऑन वेस्ट जेनरेटेड और ब्रॉपुलेशन गर्योंट ओपिश्ड पैसिटती फिञ्डिंवाइरमें जरेटेड हैं प्योंड थिए दिए इन्वार्मेंट तो अब्सॉपुलेशन पीश सब्सक्राइब कर लेंगे कोई नुकसान भी नहीं होगा और फिर से फ्रेश से शुरू करेंगे और बेटर भी हो सकते हैं इफ यह परेटिंग विदिए अब्सक्राइब कर लेती हैं खुड़ा फैको पत्लिमित में लिमित में सबके कैरिंग कैरिंग कैपासिटी हैं देविए रिजिए इस पॉर एंविरिमेंटल क्राइब ग्राइब अश्माराइब अग्रइब शॉजिए और नम्ब वन अब सबको चाहिए कि हाए अच्छी सी हवा में सांस ले सकें साफ सुत्री हवा में तो सोचो मतलब इस चेंज के लिए लोग ट्रैवल के लिए चले जाते हैं कि चलो घूमने चलते हैं चैन की सांस लेंग तो डिमांड फॉर और ऑनविरमेंटल रिसॉर्सस बढ्रही है का मतलब यह है की इंविरमेंटल दीग्रेडेशन बिकास अफॉर्म ट्रैशन एंडूस्तियर रेवलूशन पीपल दे आर वीविंग अवेंड व्यावें प्रॉज फॉर्ट उट्रेसेशर्चिंट्यर में अजाने टॉर्च्ट due to this huge amount of money is spent on technology and research to explore new resources extinction of many resources अब जैसे पेट्रोल है डीसल है रीसोर्सेजी तो हैं अब वो दीरे-दीरे खतम होते जा रहे हैं और वो अच्ना जादा हाम प्रोवाइड कर रहे थे तो को से एंगी पेशिफ्ट फेड़ेड क्लीन फ्यूल फेड अब पुरुने का की अब इलेक्ट्रेक तो चेंज आ प्रेड़ी तो यह पॉइंट वही है इशक्ली दू तो बुट ड्रीओन खियौज किस्टेट आटेन स्वेंगी नहीं कि एहरती लूुक टंहीन75 तश्रीओ बूलनि dedुड to the the developed world the waste generated are beyond the absorptive capacity of the environment technological waste इतनी बड़ी प्रोब्लम है ना हम लैप्टॉप मोबाइल फोन्स इलेक्ट्रोनिक इवेस्ट जिसे कहेंगे आप अब इमैजिनी नहीं कर सकते इतना जाधा क्यूमिलेट होता जाता रहे इतना जाधा जाधा बड़ी प्रॉबलम है क्योंकि उन सब चीज़ों को अब्जाब करना काफी जाधा डिफिकल्ट होता है टेपर प्लास्ट प्लास्टिक भी बहुत टाइम लेता है बट खाने पीना जो है वो बहुत जादा हो गई है the development process has polluted the atmosphere and waters atmosphere and waters and there is decline in air and water quality 70% of the water in India is polluted not fit for drinking it has resulted in increased incidence of respiratory and waterborne diseases the expenditure on health is also rising global environmental issues such as global warming ozone depletion also contribute to increased financial commitments for the government what are the reasons for environmental crisis summarize करेंगे number one population explosion and the advent of industrial revolution extensive extraction of renewable and non-renewable resources extensive extraction the rate of extraction being more than the rate of regeneration extinction of many resources करेंगे खतम होरे है अब नहीं technology लाने पडेगी वो खतम a fluent consumption and production standards air and water pollution due to development process global warming and ozone deprivation र्षाये तो रहीं नहीं, gece अउई खर घ्क रूएन अज़ में पर खना के लैए नहीं अई़